लोग जन्शक्ती पाटी को सिंबॉल एलोड कर दिया गया है चुनाव आयोग ने आखिरकार नाम जो है वो तै कर लिया है चिराख पासवान के गुट का नाम जो है लोग जन्शक्ती पार्टी राम विलास तै किया गया है और साथ में सिंबल की बात करें तो चिराग पास्वान को हेलिकॉप्टर जो है वो चुनावायों के तरफ से सिंबल दिया गया है बीते दिनों जिस तरीके से बंगला विवाद हुआ था उसके बाद से एलेक्शन कमिशन ने बंगले को फ्रीज कर दिया था और कहा था कि जब तक लोग जन्शक्ती पार्टी में दो फाड़ है ऐसे में बंगले का इस्तमाल दोनों में से कोई नहीं कर सकते हैं ऐसे में लोग जन्शक्ती पार्टी राम विलास को यानि कि चिराग गुट को सिंबल जो है वो दे दिया है कहा जा रहा है कि उप चुनाव में इसी सिंबल के साथ चिराग पास्वान जो है अपने कैंडिडेट्स को चुनाव में उतारेंगे दिल्ली से यह खबर आ रही है बीते कल से ही कहा जा रहा था कि इलेक्शन कमिशन किसी वक्त भी चिराग पास कुछ लग गया है और फाइनल कर दिया गया है कि चिराग पासवान का सिंबल जो है वो हेलिकॉप्टर होगा डिली से खबर आ रही है इसके बाद से आपको बता दे कि आज ही हो सकता है कि लोग जंशक्ति पार्टी चिराग गुट की तरफ से कैंडिडेट्स के नाम का भी एलान कर दिया जाए कहा जा रहा है कि खुशेश्वर्श कारते अंजु देवी और वहीं तारापुर से राजवर्धन सिंग को टिकट चिराग पासवान दे सकते हैं आज तारिक को नॉमिनेशन करना है और आज ही कैंडिडेट्स के नाम का एलान भी हो जाएगा तो कुल मिलाकर खबर यही है कि चिराग पासवान के गुट का नाम रख दिया गया है एलेक्शन कमिशन के द्वारा एलेक्शन कमिशन ने नाम तै किया है लोग जंशक्ती पार्टी राम विलास और साथ में सिंबल बंगले की जगा अब चिराग पासवान ह परफ से उन तमाम खबरों को हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, अगर आपके हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले, तागी तमाम चोटी बड़ी खबरे आप तक सब्सक्राइब पहुंचे के लोग जनसक्ती पाटी को चेश्वा रस्थान और तारापूर में दम लगा कर हम लोग लड़ेंगे, और बिहार के मांगय मुख मंत्री जी और भारत सरकार के केंद्रिय मंत्री ने जिस तरीके से कुछक्र को रचा था, कि चुनाओ में एक साजिसन हम लोग के सिंबॉल को फ्रिच कराया गया, लेकि झाल